रियो ओलंबिग का रंगा रंग उध्खाटन समभारों ब्राजिल के मारकाना स्टेडियों में हुआ स्टेडियों में उध्खाटन समभारों को देखने के लिए बड़ी तादाद में लोग इख़ता हुए पूरे ओलंपिक सेर्मनी में ब्राजिल की संस्कृती और परंपरा का अनोखा रंग देखने को मिला रोश्णी संगीत और नित्य के जरिये ब्राजिल की रंगा रंग संस्कृती और विविद्वता का जशन मनाया गया भार्तिय समय अनुसार सुभा चार बजे ओलम्पिक सर्मनी की शुरुआ तोई भार्तिय गल पैचानवे नंबर पर आया बिजिंग ओलम्पिक के गोल्ड मेडिलिस्ट अभिनाफ विंद्रा भार्तिय सदस्यों के बहुत जवाहत थे भार्तिय ओलम्पिक संग ने रियो ओलम्पिक खेलों में गोल्ड मेडल जीतने वाले भार्तिय खेलारियों को पचास लाख रुपाए का नकद को रिसकार देने की घोशना की है टीमों के मैनेजर और कोचों के साथ बैठक के बाद आई-ओ एक श्वीश अधिकारियों ने घोशना की कि राज्य ओलम्पिक संस्था पहली बार गोल्ड मेडल विजेता को पचास लाख रुपाए, सिल्वर मेडल विजेता को तीस लाख रुपाए और ब्रॉंस मेडल विजेता को दीस लाख रुपाए देगी इसके अलावा पोचों को खिलारियों को मिलने वाली राशी का 50 पतिशत दिया जाएगा खिलारी के गोल्ड मेडल जीत में पर पोच को 25 लाख रुपई मिलेंगे असम के कोकरा जार जिले में कल काले कपड़े पहने हमलावरों ने जम कर पायरिंग और गोला बारी की इस घटना में अब तक 14 लोगों की मौथ हो गई है जब कि काई लोग हायर हो गए सिती को नियंत्रित करने के लिए सेना ने मुच्चा संभाला है बही प्रधार मंति नरेंद्र मोधी ने ठुट कर हमले की मिल्डा की है हमला वरों ने पायरिंग के लिए AK-47 का इस्तमाल किया था शुरुवाती जिपोर्टों के मताबिक मरने वालों की संख्या पर सकती है सुरक्षबलों ने एक हमला वर को मार गिराया है जानकारे के मताबिक उक्रजहार के बालाघार तिनलों में उग्रवादी ने अंधा धुंद गोला बारी की इस घटना में NDSB उग्रवादियों के हाथ होने की संभावना है नावगरे को परक हुए इस हमले को लेकर असम के मुख्य मंत्री सर्बानन सोनुवाल ने प्रधान मंत्री मोजी से फोन पर बात की है और मामले की पूरी जानकारी नहीं अकरवाई है जम्ब कश्मीर भारी बारिश के बाद वैश्णो देवी के पास अर्ध कुमारी में चटान खिसकने से तीन तीर प्यात्री उप्री मोट हो गई है इस हादसे में छे शद धालूए जखनी भी हुए है जिसमें से तीन की हालत गंभीर बताई जा रही है दरसल खाती में पिछले कुछ दिनों से लगाता बारिश हो रही है लैंसलाइड अर्ध कुमारी की गुफा के पास हुआ है जानकार के मताबिक तीनों तीर प्यात्रियों की मोटे पर की मोट हो गई जिस जगहाई ये लैंसलाइड गुआ है वहाँ से वैश्टनों देवी मंदिर करीब 6 किलोमीटर दू है इस हादसे में जखनी हुए शरधालों को नारायन अस्पतार में पत्ति कराया है ज्यादार शरधालों को श्विर में पहरी चोटे आई है केंडर सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को बताया है कि कश्मीर घाटी में कानून विवस्था की सिप्री में सुभाथ हुआ है केंडर ने कहा कि हिद्विन मुजाहिदिन कमांडर दुर्हान वानी के मारे चाने के बाद 9 जुलाई को हुए 201 हिंसक रदर्शनों के मुकाबले 3 अगस्ट को 11 रदर्शन हुए केंडर सरका ने अपनी सेटस रिपोर्ट में कहा कि 30 जुलाई को घाटी के जागतर हिस्सों से कर्ष्यू हटा लिया गया था सॉलिस्टर जुनरल रंजीत कुमा ने बताया कि खाटी में 3 जिलों के कुछ ही हिस्सों में कर्षी जारी है उन्होंने कहा हाला कि सुरक्षा बलो और जमुकश्मीर पुलिस की लगातार कोशिशों की वज़ा से सिती में सुभाग हुआ है हिंजक प्रदर्शनों और जड़कों के बाद घटनाओं में काफी कमी आई है सुप्रीम कोट ने इन सभी बिंदूओं पर यासुका करता और जमुकश्मीर पेंसर पादी के बधीन सिंख को जवाब देने को कहा जिन्होंने राज्य में राज्य पाल सासन लगाने की मांगे थी हमले की अगली सुनवाई 22 अगस्ट को होगी केंद्र ग्रहमंत्री राजनाथ सिंग ने इसलामबाद में साथ सौमेलन के दौरान पाकिस्तान के रवईये को लेकर कर राज्य सभा में बयान दिया बैठक के बाद भोज में शौमेलना होने को लेकर ग्रहमंत्री ने कहा कि उन्होंने इसलामबाद में भारत की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए वई ही किया जो उन्हें करना चाहिए था राज्यनात में बताया कि पाकिस्तान की ग्रहमंत्री चौजरी निसार अली खान भी सब को दोपहर के भोज पर आमिंत्रित किया था लेकिन बैठक के तत्काल बाद वे अपनी गाड़ी में बैठ कर चले गए थे ग्रहमंत्री ने कहा कि इसके बाद उन्हें भी भारत की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए वही किया जो उन्हें करना चाहिए था ग्रहमंत्री ने कहा कि वहां मेरे साथ मर्यादित वेवार हुआ या नहीं इस बारे में कहने में मुझे संकोच होता है उन्हें जो करना था वे किया, मुझे कोई शुकायक नी है विजे रुपानी गुजरात के नए मुख्यमंत्री होंगे उन्होंने राज़ेपाल से मिलकर सरकार बनाने का दावा बेश कर दिया है इससे पहले आनंदिवेन पटेल के इस्तिफे के बाद से गुजरात के नए मुख्यमंत्री को लेकर बीजे पी की माथा पच्छी कल सिलज गई है कल शाम कांधी नगर बीजे पी दफ्तर में पाठी के विधायक गल की बैठक के बाद रुपानी के नाम की घोशना की गई इसके साथ ही अब तक सीएम की रेस में सबसे आगे माने जाने वाले नितिन पटेल को दीप्ती सीएम बनाया जाएगा रुपानी रविवार कुश्कपत बहन करेंगे विजे भी विधायक गल की बैठक में राश्ट्रिया अध्याक्स अमिट्षा, सड़क परिवाहन मंत्री नितन गतकरी और आनंदी बैन पटेल ने भी शिरकत की बताया जाता है कि सीएम के नाम को लेकर रिधायक दल की बैठक में आनंदी बैन और आमिट्षा के बीच खत्रात गुई अमिट्षा विजे रुपानी को जब की आनंदी बैन नितन पटेल को मुख्य मंत्री बनाने के पक्षने थे कि रुपानी बीजे पी स्रमुक अमिट्षा के खास है और अब उनके इशारे पर की जज़रात में काम होगा हार्दिक ने दावा किया कि रुपानी सिर्फ नाम के लिए ही मुख्य मंत्री होंगे और पूरा काम अमिट्षा करेंगे दिन भर नितिन पटेल के नाम की चर्चा के बाद रुपानी का नाम टैक के जाने पर हार्दिक ने आरोप लगाया कि बीजे पी ने पटेल समुदाय को गुमरास किया है और कहा कि यदि नितिन पटेल को पटेल समाज में अपनी पोड़ी भी इमेज़ बचानी है तो वे तुरंट उपमुख्यमंत्री पट से अपना इस्तिफादे दे हार्दिक पटेल ने आरोप लगाया कि पटेल समुदाय का गुज़रात में एक बार फेर अपमान हुआ है वही रुपानी का नाम तैकर अमिज़ शाने गुज़रात में नई राधुनीती के शुरुवात करने की कोशिश की है पूर्ब पीएम मनमोहन सिंग लंबेज अर्से बाद कलसंसद में बोले मनमोहन सिंग ने अंध्रप्रदेश रियोगनाईजेशन बिल पर मोधी सरकार पर आरोपो की जड़ी लगा दी उन्होंने राधिसभा में कहा कि केंद्र अंध्रप्रदेश के स्पेशल पाकेज जारी करे इस मुद्धे पर चर्चा के दौरान बीजेपी और कॉंग्रेस में त्कीखी बहस गी हुई मनमोहन सिंग ने इस मुद्धे पर अपनी बात रखते हुए कहा कि मोधी सरकार की ओर से दो साल पहले ये गए वादे पूरे किये जाए पहले सदस्य के वीपी रामचंदर राव के आंद्रप्रदेश पुनरगत थन विद्हेख को उच्छ सदन निलोक सभाध्यक्स के पास उसके भविश्य पर पैसला करने के लिए भेज दिया टीडीपी सदस्य कई दिनों से संसद और उसके बाहर इस मांग को उठा रही है आंद्रप्रदेश के मुख्य मंट्री चंद्रबाबु नाइदू में शुक्रवार को प्रियम मोधी से मुलाकात की और विशेश राज्य का दर्जा देने का मुद्दा उठाया अमाधी पार्टी ने पंजाब विधान सबाचनावों के लिए 19 उमीदवारों की पहली लिस्ट किया जारी की पार्टी में बवाल ही मच लिया पंजाब में पार्टी के वर्कर और पंजाब से जोड़े सीनिया नेता आरुप लगा रहे हैं पार्टी आला कमान ने दिल्ली में बेट कर इस लिस्ट को फाइनल कर दिया और पार्टी के पंजाब के ज़मीनी कारीकरताओं की भावनाओं को अंदेखा कर दिया गया पार्टी के पंजाब सायोजग सच्चा सिंग जो गुरुवार को उमीदवारों की पहली लिस्ट जारी करते समय नदारत थे उन्होंने अपनी नाराजगी कल मीडिया के सामने खुल कर जाहिर की उन्होंने इशारों इशारों में साफ कर दिया कि टिकेट जारी करने के दौरान पार्टी की पार्लेमेंट अफेर्स कमेटी ने मनमानी की है और ने उनके फैसले को मानने को मजबूर है उधर टिकेटों के एलान से पहले ही पार्टी के तंजाब के सीनिय लीडर और सवक्ता हदीफ सिंग्स, पिंगरा ने पार्टी के दिल्ली से आएने इताओं पर मनमानी करने और बचलू की करने के आरोप लगाते हुए इस्तिफावे दिया महराश्च्र विधान मंदल के मौंजिन शत्र के आखरे दिन तमाम दलों ने एक राए से विधायों की किसारजी में एक सुछ्ष्यास कषिक्षत तक की भरोतरी को मंजूर दे दी अब महराश्च्र में विधायों को एक लाग सतर हजार रुपे प्रतिमा वेतन मेलेगा हराश्च्र में लोग प्रतिमिजी और सरकारी बाबूओं की सनुख्वा में समानता लाने के लिए बीज़िती सरका ने वेतन बढ़ोतरी का प्रस्ता रखा था इसके तहट अब धिमंदल तदस्यों में पद की अनुसार वेतन का फर्थ होगा मुखे मंतری और काबिनिट मंतरियों को प्रतिमा 2,000,000 रुपे मिलेंगे जब कि राज्य मंतरियों को 1,000,000 और सादखारन विधायक को 1,60,000 रुपे प्रतिमा वेतन मिलेगा इसे पेले सब भी को हर महीले मियों तर्म 45,000 रुपे मिलेखे इस बीच पूर्व विधायकों के पेंशन निबरोत्री करना भी महाराज के सरकार भूरी नहीं है इस पेंशन को 44,000 रुपई से 50,000 रुपई करतीमा किया गया है साथी हर टर्म के लिए अतिरिक्ष 10,000 रुपई करतीमा मिलेंगे साथी अरब ने फसे भारतियों के बीच साथी के डायरेक्टर, जनरल और भारत के विदेश फ्राजिमंद्री वीके सिंग कल जब जेदा में फसे वरकर से मिलने सोजेक्स कैम्प जेदा पहुंचे तो उनमें खुशी की लहर दोर गन वहां मौजूद लोगों ने वीके सिंग जिंदाबाद, नरेंद्र मोदी जिंदाबाद, शुष्मा, सुरा, जिंदाबाद के नारे लगाने शुरू कर दिये वही कुछ फसे भारतियों वोकर ने भारत लॉप्समी से इंकार कर दिया आठ महीने से सैल्वी नहीं मिलने के कारण जिदा में फसे कामगार भारी कर्ज में जुबे हुए हैं जिदा में फसे राजिस खान के कुमान सिंग ने कहा इस सरकार ने हमारी मदद की और वीके सिंग सहाब यहां आएं इसलिए उनको हम सुपरिया कहते हैं लेकिन आठ महीने से हमें सैल्वी नहीं ही ली और हम और हमारे घरवालों के उपर लाखो रुपए की उभारी हैं इसलिए ऐसी हालत में घर लौट ना संभव हुए हैं सुपरीम कोर्ट में केंद सरकार से कहा कि दूद में मिलावत करने वालों को उम्र कैल जैसी कड़ी सजा देने का कानून बनाने पर रुचार करें क्योंकि दूद का सेवन बच्चों समेत लोगों का एक बड़ा समो करता है कोर्ट में स्वामी अच्यूद तानन फेरत समेत अन्य द्वारा दाख्तिर जन्हित यासिकाओं पार ये सैसला दिया प्याशिका में कहा गया था कि दिल्ली उस्टवेश, पंजाब, हर्याना और राजिस्थान में बड़े पैमाने पर मिलावती दूद का गोरत भंगा चाह रहा है सुप्रीम कोर्ट में अपने पैसले में सरकार को कई अन्य देश भी दिये हैं इछले चार वर्षों से सरकार को खाच रख्षा एवग मानक अधिमियम 2003 में बदलाज करने के लिए कहने के बावजूद कोई नतीजा सामे ना आने पर कोष में लिनिदेश दिये स्पानिश ट्रेंड चेलगो अपने दूसे परिक्षन के दौरान सुप्रवार को दिली से मुंबाई के लिए रवाना होई ये च्रें नई दिली रेल्डे स्टेशन के प्लाट्वाम नंबर एज से दोत है दो बजकाल 46 बजे मुंबाई के लिए रवाना होई आधुनेक सुरिधाओं वाली टेल्गों का एक अगस्त को भी परिक्षन हुआ था परिक्षन के दौरान रुतराम के आगे पच्छियों के नीचे से मिठी बहज़ाने के कारण ये ट्रेन एक घंडा चौालिस मिनिट की देरी से मुंबई पहुंची थे वेल्वे दूसे परिक्षन को सफल बनाने की कोशिश में पिता है तासि ट्रेन समय से मुंबई कहुंच सके वेल्वे बोर्ट ने दिल्ली से मुंबई के बीच परने वाले स्टेशनों गोल गरूरी सो भी धाओं की सुचना देज दी है इसमें ट्रेन के पहुंचने का टाइम टेबल धीब मौझूद है जिससे परिक्षन के दौरान किसी भी तरह की परेशानी के बचा जा सके बिचले परिक्षन में ट्रेन को कई जगा पठ्टी खाली थेने का इंतिजार कहना पड़ा था जिसे बचने की भी भर सक कोशिश की जा रही है वर्तमान में कॉमेडी शो मजाक मजाक में निरनायक की भूलिका निभार रहे पाकिस्तान के फूर्व टेज गेंदबाज सुहेब अफ्टर ने बताया कि वे जब भी भारत आते हैं तो बॉलिवूद सुपिस्टा सल्मान खान के परिवार से मुलाकात करने के लिए उनके धर जरू जाते हैं ये बात खुद तोहेब ने कहा कि जब भी मैं भारत ही होता हूँ तो अक्स सल्मान खान के भर जाता हूँ मैं सल्मान से नहीं बल कि उनके माता पिता से नहीं जाता हूँ वे अद्धुत विक्ती है और मैं हमेशा से सल्मान और उनके धाई का प्रसंद सकती है कि वे अपने माता पिता साथ कितना समान करते हैं तो ये भी कहा उनसे मिनने कोई भी जाता है वे उनका खुशी सेफवागत करते हैं वे काफी मददकार और महानोग है